साथियों, हर गाय से बछिया लेना कौन नहीं चाहता? कौन नहीं चाहता कि मेरी साहिवाल गाय अगली बार में बछिया दे, फीमेल को जन्म दे? कौन नहीं चाहता कि मेरी गिर गाय हर साल बछिया ही दे, मेल नहीं दे? हर कोई नहीं चाहता कि मेरी हर मुर्रा भैंस जो काफ़ी कीमती, जो ज़्यादा दूध देने वाली भैंस है, वही बछिया ही दे। यानी कुल मिला के यूँ होता है कि हर किसान भाई की एक ख्वाहिश रहती है कि मेरी भैंस या मेरी गाय हर बार बछिया दे और फिर वह प्रेग्नेंट हो फिर बछिया दे, तो उससे क्या होता है कि उसका दूध उत्पादन बढ़ जाता है। तो यह किसान का इसमें बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा रहता है। तो हर किसान की यह भावना होती है और ये आशा रहती है कि मेरे हर बछिया और मेरी हर गाय हमेशा बछिया ही दे। साथियों, उसी के ऊपर हम आज ये आपके लिए video लेकर आए हैं। हम आज अब बात करने वाले semen की, यानी जो बीज की। यह एक ऐसी ब्रांडेड कंपनी का है, हमने एक ऐसा semen ढूंढ के लाए हैं हम आपके लिए जिसका रिजल्ट हंड्रेड परसेंट आता है। और आप video को स्किप करके बिल्कुल मत देखना, क्योंकि आप video को स्किप करके देख लेते हैं तो आपको आधी अधूरी जानकारी मिलती है और फिर इलाज के अभाव में आप गलत तरीके से इलाज करते हैं तो आपका इलाज सक्सेस नहीं हो पाता है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त बने सिंह हाड़ा। आप देख रहे हैं Hada vets club. पशुपालन से जुड़ी हर समस्या का समाधान हमारे चैनल पर मिलता है और मिलता रहेगा। बात करते हैं सेक्सेड अल्ट्रा कंपनी की। इस कंपनी ने एक ऐसा semen बनाया है जिसमें 90% गाय या भैंस बच्चियाँ देती है, यानी फीमेल को ही जन्म देगी। क्योंकि उन्होंने क्या किया है, जो एक्स और वाई semen रहते हैं, जो एक्स और वाई शुक्राणु रहते हैं, उन दोनों को अलग अलग कर दिया है। यानी एक्स को अलग कर दिया, वाई को अलग कर दिया। अगर दोनों मिक्स रहते तो या तो बच्चियाँ देती या, या तो फीमेल होता या मेल होता। अगर हम फीमेल को अलग कर दे, अगर हम मेल को अलग कर दे और केवल फीमेल का ही semen हम अपनी जो गाय है हीट पर आई उसके गर्भाशय में डालें तो श्योर है कि उसमें फीमेल ही जन्म लेगा। क्योंकि आपने एक्स वाले शुक्राणु तो अलग कर दिए, अब बचे केवल वाई वाले, वाई वाले अंदर डाल देंगे तो वह यही देगी, कोई दिक्कत नहीं है। तो साथियों, ऐसा ही यह semen है, इसमें केवल नब्बे परसेंट शुक्राणु केवल फीमेल के हैं, यानी मेल के नहीं है, केवल फीमेल के है, ताकि जो गाय है या जो भैंस है वह केवल बच्चा को जन्म दे सके, इसीलिए यह semen बनाया गया है। और इसके रिजल्ट हमने देख लिए, बहुत अच्छे रिजल्ट आ रहे हैं इसके। हमने भी इसको पहले ट्राई करके देखा, उसके बाद फिर हम आपके सामने लेकर आए। हमने इसको ट्राई किया कि वाकई में इसके रिजल्ट हैं। तो आपको जो भी किसान भाई बोल दे कि डॉक्टर साहब या कोई भी वेटनरी कंपाउंड भाई या कोई भी वेटनरी वेटनेरियन कोई भी हो, अगर उनको बोल दे कि डॉक्टर साहब मेरी भैंस या गाय को केवल बछिया चाहिए, मुझे बछिया की ज़रूरत है, तो आप ऐसा कोई सा semen डाल दो या आप ऐसा कोई सा बीज डाल दो जिससे ऐसे कोई सा शुक्राणु डाल दो जिससे मेरी गाय या गिर गाय या साहिवाल गाय या मुर्रा भैंस या कोई सी भी भैंस मेरी केवल बछिया दे। तो आप वहाँ पर उनकी आशा के अनुसार आप यह बीज डालें और 100% रिजल्ट डालें, इसके बहुत ही अच्छे रिजल्ट आते हैं। आप, आपको अगर a i करना सही से आती है तो आप इस सीमन का उपयोग करें और बहुत बेहतरीन रिजल्ट आएंगे। हाँ, इस सीमन का उपयोग कैसे करना आपको, सर्वप्रथम टंकी में रहता है, एल एन टू में रहता है, लिक्विड नाइट्रोजन में, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। उसको निकालने के बाद आपको क्या करना है, छत्तीस से सेल, छत्तीस से सैंतीस सेल्सियस डिग्री के तापमान के पानी में इसको डालना है और 1 मिनट तक रहने देना है। गाय का सीमन है तो 1 मिनट तक रखना है, भैंस का सीमन है तो 2 मिनट तक रखना है आपको। वो दूसरे सीमन की बात नहीं कर रहा मैं, केवल SEXEDulta semen की बात कर रहा हूँ, वो दूसरे सीमन की बात नहीं कर रहा, इस सीमन की बात कर रहा हूँ मैं। इसको आपको 1 मिनट तक गाय का सीमन है तो पानी में रखना है, भैंस का सीमन है तो आपको 2 मिनट तक पानी में रखना ही है। पानी में रखने के बाद 2 मिनट के बाद आपको इसको थोड़ा सा हिला लेना है और a i गन में लोड करके डायरेक्ट सेरिक्स के द्वारा योनि में आपको डाल देना है, यानी गर्भाशय में आपको डाल देना है ताकि पशु प्रेग्नेंट हो सके। यही प्रक्रिया इसकी, ज़्यादा कुछ खास नहीं है। यदि आप भी चाहते हैं कि आपके रिजल्ट बढ़े तो इस सीमन का उपयोग करें। और यदि कोई पशु मालिक भाई देखिए, इसको लगाने से 2 फायदे होंगे। एक तो आपकी गाय बछिया देगी, अगर आपकी गाय बछिया देती है तो वह बछिया भी फिर से दूध देगी, क्योंकि अगर बच्चा होगा, अगर फीमेल होगा तो उससे आप दूध नहीं निकाल सकते, आप उसको बेच देंगे या कुछ भगा देंगे। आजकल यह प्रक्रिया बहुत ज़्यादा चल रही है, तो इस सीमन से यहाँ भी कंट्रोल होगा। आप डॉक्टर आपको पता ही है भली बात है कि आज कितने पशु इधर उधर घूम रहे हैं, तो इनकी घुमावट में भी कमी आएगी। ये जो घूम रहे फालतू, यह फालतू नहीं घूमेंगे, क्योंकि अगर मेल होगी, अगर फीमेल होगी तो दूध के लालच में हर किसान उसको रखना चाहेगा। और क्या होता है कि ये जो मेल रहते हैं, जो केडे रहते हैं, इनको लोग भगा देते हैं क्योंकि इनसे कुछ मुनाफा नहीं होता, इसीलिए लोग इनको भगा रहे हैं। और बहुत सारे आजकल हम रास्ते में देख रहे हैं बहुत सारे इकट्ठे होकर घूम रहे हैं, तो यहाँ पर भी घुमावट में भी कमी आएगी और किसान को फ़ायदा ही फ़ायदा है, क्योंकि अगर बच्चियाँ देगी तो उनसे दूध में मुनाफा मिलेगा। अगर आप इंजेक्शन लगाते हैं, अगर उस किसान की बच्चियाँ, अगर उस किसान की गाय ने बच्चियाँ दिए और वह गाय, वह बच्चियाँ जब हीट पर आएगी तो किसान आपको दोबारा बोलेगा कि डॉक्टर साहब आप ही सीमन रखिए, क्योंकि यह इस गाय का सीमन आपने रखा था तो आज ये बच्चियाँ इतनी बड़ी हो गई है, तो आपके द्वारा ही हम सीमन रखवाएंगे। तो क्या है कि इसमें आपका भी फ़ायदा है, डॉक्टर का भी फ़ायदा और किसान का भी फ़ायदा, दोनों का फ़ायदा है। लेकिन बात एक थोड़ी यहाँ पर है कि इसकी थोड़ी कीमत ज़्यादा है। हमारे नॉर्मल सीमन जो रहते हैं वह हमें 30 से 40, 20, 60, 50 रुपये तक हमें उपलब्ध हो जाते हैं, आसानी से, कोई दिक्कत नहीं आती। लेकिन यह SEXEDulta semen है, यह सीमन आपको साढ़े चार सौ रुपये के लगभग पड़ेगा। आपको पहले किसान से बात करना पड़ेगी। ये तो गारंटी वाला सीमन कि 90 परसेंट तक यह बछिया ही देगा सीमन, तो इसकी थोड़ी कीमत ज़्यादा है, साढ़े चार सौ रुपये है। और बात करें कि हर बार बच्चा देगी, तो आप पहले किसान को कंफर्म बता दें कि 90 परसेंट तक गारंटी है कि बच्चा देगी, लेकिन 10 परसेंट बच्चा भी दे सकती है। यानी 90 परसेंट तो फीमेल का जन्म होगा, लेकिन 10 परसेंट मेल भी हो सकते हैं। आप ऐसा नहीं कि आपने गारंटी ले ली, लिखित में ले लिया, अगर उसने कभी मेल को जन्म दे दिया तो नहीं, आप फंस जाएंगे ना। इसलिए आप उनको पहले बोल दे कि 90 परसेंट तक फीमेल का ही जन्म होता है, केवल 10 परसेंट कभी-कभी मेल भी उत्पन्न हो जाते हैं इससे, ताकि आप वहाँ से बच सके। साथियों, यह video तो हमारा इस सीमन के ऊपर, ऐसे और a i के संबंधी जितनी भी जानकारी हम आपको देंगे और पशुपालन से जुड़ी हर समस्या का समाधान हम आपको बताएंगे। उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा लें और एक लाइक ज़रूर कर दें। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।